दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Rekha, हेमा मालिनी और श्रीदेवी जी की साल 1980 से लेकर साल 1986 तक की सभी फिल्मों के बारे में। यानी कि साल 1980 से लेकर साल 1986 तक Rekha, हेमा मालिनी और श्रीदेवी जी ने टोटल कितनी कितनी फिल्मों में काम किया था, इनमें से कितनी फिल्में हिट रही थी, कितनी सुपर हिट रही थी, कितनी फ्लॉप रही थी, सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। और साथ ही साथ आपको यह भी बताने वाला हूं कि Rekha, हेमा मालिनी या फिर श्रीदेवी साल 1980 से लेकर साल 1986 तक किसके नाम है सबसे ज्यादा हिट और सुपरहिट फिल्में, तो बात करेंगे इसी के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Rekha के बारे में। तो अगर बात की जाए Rekha की तो साल 1980 से लेकर साल 1986 तक Rekha जी ने टोटल 45 फिल्मों में काम किया। साल 1980 में Rekha जी ने की थी राम बलराम, ज्योति बने ज्वाला, जुदाई, मांग भरो सजना, खूबसूरत, काली घटा, आंचल, जल महल और एग्रीमेंट। राम बलराम चार करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी। ज्योति बने ज्वाला साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। जुदाई ढाई करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। मांग भरो सजना दो करोड़ पंद्रह लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। खूबसूरत एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। काली घटा नब्बे लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। आंचल अस्सी लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। जल महल सत्तर लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और एग्रीमेंट 50 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। साल 1981 में Rekha ने की थी एक ही भूल, बसेरा, खून और पानी, सिलसिला, उमराव जान, कलयुग, साजन की सहेली, चेहरे पे चेहरा और मंगलसूत्र। एक ही भूल दो करोड़ तीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। बसेरा दो करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। खून और पानी डेढ़ करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। सिलसिला डेढ़ करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। उमराव जान एक करोड़ तीस लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। कलयुग एक करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। साजन की सहेली पचास लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। चेहरे पे चेहरा पैंतालीस लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और मंगलसूत्र चालीस लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। 1982 में Rekha जी ने की थी गजब, जीवन धारा, रास्ते प्यार के, विजेता, मेहंदी रंग लाएगी, अपना बना लो और दीदार यार। गजब साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। जीवन धारा तीन करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। रास्ते प्यार के ढाई करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। विजेता दो करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। मेहंदी रंग लाएगी डेढ़ करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। अपना बना लो एक करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और दीदार यार सत्तर लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी।
उन्नीस सौ तिरासी में Rekha जी ने की थी अगर तुम ना होते, प्रेम तपस्या, मुझे इंसाफ चाहिए और निशान। अगर तुम ना होते तीन करोड़ रुपए कमाकर हिट साबित हुई थी, प्रेम तपस्या ढाई करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी, मुझे इंसाफ चाहिए दो करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी और निशान एक करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। साल उन्नीस सौ चौरासी में Rekha ने की थी बिंदिया चमकेगी, आशा ज्योति, माटी मांगे खून, बाजी, जमीन आसमां, उत्सव और झूठा सच। बिंदिया चमकेगी फ्लॉप साबित हुई थी, आशा ज्योति हिट साबित हुई थी, माटी मांगे खून फ्लॉप साबित हुई थी, बाजी एवरेज हुई थी, जमीन आसमां फ्लॉप साबित हुई थी, उत्सव फ्लॉप साबित हुई थी और झूठा सच एवरेज साबित हुई थी। साल उन्नीस सौ पिचासी में Rekha ने की थी राम तेरे कितने नाम, फासले और झूठी। राम तेरे कितने नाम फ्लॉप साबित हुई थी, फासले फ्लॉप साबित हुई थी और झूठी फ्लॉप साबित हुई थी। उन्नीस सौ छियासी में Rekha जी ने की थी सदा सुहागन, मुसाफिर, इंसाफ की आवाज, जाल और लॉकेट। सदा सुहागन एवरेज साबित हुई थी, मुसाफिर फ्लॉप साबित हुई थी, इंसाफ की आवाज एवरेज साबित हुई थी, जाल हिट साबित हुई थी और लॉकेट एवरेज साबित हुई थी। अब Rekha जी की हिट और सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर कितनी फिल्में हैं वो बाद में देखेंगे, पहले बात कर लेते हैं श्रीदेवी जी के बारे में। तो श्रीदेवी की साल 1980 से लेकर साल 1986 तक टोटल 25 फिल्में रिलीज हुई। 1980, 1981 और 1982 ये तीन साल श्रीदेवी के लिए बिल्कुल खाली थे। इन तीन सालों में श्रीदेवी ने कोई भी फिल्म नहीं की थी। अब साल उन्नीस सौ तिरासी में श्रीदेवी ने की थी हिम्मत वाला, मवाली, जस्टिस चौधरी, जानी दोस्त, सदमा और कलाकार। हिम्मत वाला 6 करोड़ रुपए कमाकर हिट साबित हुई थी, मवाली 4 करोड़ 75 लाख रुपए कमाकर हिट रही थी, जस्टिस चौधरी 4 करोड़ 25 लाख रुपए कमाकर हिट रही थी, जानी दोस्त 4 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी, सदमा 2 करोड़ 20 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी और कलाकार 1.5 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ चौरासी में श्रीदेवी जी ने की थी तोहफा, मकसद, अकलमंद, इनकलाब और नया कदम। तोहफा 4 करोड़ 50 लाख रुपए कमाकर हिट साबित हुई थी, मकसद 4 करोड़ 25 लाख रुपए कमाकर हिट रही थी, अकलमंद 3 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी, इनकलाब 2.5 करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी और नया कदम 2 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ पिचासी में श्रीदेवी जी ने की थी मास्टर जी, बलिदान और सरफरोश। मास्टर जी 4 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी, बलिदान 3.5 करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी और सरफरोश 2 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी।
1986 में श्रीदेवी ने की थी कर्मा, नगीना, आखिरी रास्ता, घर संसार, धर्म अधिकारी, जांबाज, भगवान दादा, सुहागन और आग और शोला। कर्मा सात करोड़ रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी। नगीना चार करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी। आखिरी रास्ता चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। घर संसार चार करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। धर्म अधिकारी साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। जांबाज तीन करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। भगवान दादा ढाई करोड़ रुपए कमाकर एवरेज रही थी। सुहागन डेढ़ करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। आग और शोला एक करोड़ बीस लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। अब श्रीदेवी की हिट और सुपरहिट कितनी फिल्में हैं साल 1980 से लेकर साल 1986 तक, वो बाद में देखेंगे। पहले बात करेंगे हेमा मालिनी जी के बारे में। तो हेमा मालिनी जी ने साल 1980 से लेकर साल 1986 तक जो टोटल फिल्में की है वो की है लगभग पैंतीस फिल्में। 1980 में हेमा मालिनी जी की थी द बर्निंग ट्रेन, दो और दो पांच, बंदिश, अली बाबा और चालीस चोर। द बर्निंग ट्रेन तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। दो और दो पांच डेढ़ करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। बंदिश एक करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। अली बाबा और चालीस चोर तीन करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। 1981 में हेमा मालिनी ने की थी क्रांति, नसीब, मेरी आवाज सुनो, किरोधी, कुदरत, मान गए उस्ताद, ज्योति और आसपास। क्रांति 10 करोड़ रुपए कमाकर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। नसीब 7 करोड़ 25 लाख रुपए कमाकर सुपरहिट रही थी। मेरी आवाज सुनो 6 करोड़ 50 लाख रुपए कमाकर सुपरहिट रही थी। किरोधी 2.5 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। कुदरत 1 करोड़ 75 लाख रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। मान गए उस्ताद 1 करोड़ पैंसठ लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। ज्योति 1 करोड़ 45 लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी और आसपास 1 करोड़ रुपए कमाकर फ्लॉप रही थी। 1982 में हेमा मालिनी ने की थी फर्ज और कानून, सत्ते पे सत्ता, राजपूत, देश प्रेमी, सम्राट, बगावत, दो दिशाएं और मेहरबानी। फर्ज और कानून चार करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाकर सुपरहिट साबित हुई थी। सत्ते पे सत्ता चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। राजपूत तीन करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। देश प्रेमी तीन करोड़ साठ लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। सम्राट तीन करोड़ चालीस लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। बगावत तीन करोड़ तीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। दो दिशाएं फ्लॉप रही थी और मेहरबानी फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ तिरासी में हेमा मालिनी जी की हेमा मालिनी जी ने की थी अंधा कानून, जस्टिस चौधरी, नास्तिक, रजिया सुल्तान और तकदीर। अंधा कानून पांच करोड़ रुपए कमाकर हिट रही थी। जस्टिस चौधरी चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाकर हिट रही थी। नास्तिक तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाकर एवरेज रही थी। रजिया सुल्तान फ्लॉप साबित हुई थी और तकदीर फ्लॉप साबित हुई थी। उन्नीस में हेमा मालिनी ने की थी राज तिलक, एक नई पहेली, शरारा, राम तेरा देश और कैदी। राज तिलक फ्लॉप साबित हुई थी, एक नई पहेली फ्लॉप साबित हुई थी, शरारा फ्लॉप साबित हुई थी, राम तेरा देश फ्लॉप साबित हुई थी और कैदी फ्लॉप साबित हुई थी। उन्नीस में हेमा मालिनी ने की थी युद्ध, हम दोनों, आंधी तूफान और दुर्गा। युद्ध एवरेज साबित हुई थी, हम दोनों फ्लॉप साबित हुई थी, आंधी तूफान फ्लॉप साबित हुई थी और दुर्गा फ्लॉप साबित हुई थी। 1986 में हेमा मालिनी ने सिर्फ एक फिल्म में काम किया था। फिल्म का नाम था एक चादर मैली सी और एक चादर मैली सी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हिट और सुपरहिट फिल्मों की, किसके नाम में सबसे ज्यादा। तो सबसे पहले बात करेंगे हेमा मालिनी की। तो हेमा मालिनी ने लगभग अपने करियर में साल 1980 से लेकर साल 1986 तक 35 फिल्मों में काम किया है। तो इसमें से जो हिट फिल्में हैं वो 5 हिट फिल्में हैं, जिसमें जस्टिस चौधरी, अंधा कानून, बगावत, सत्ते पे सत्ता, अली बाबा और चालीस चोर, ये तीन फिल्में शामिल है। सॉरी, ये पांच फिल्में शामिल है। अब सुपरहिट तीन फिल्में हैं, जिसमें फर्ज और कानून, मेरी आवाज सुनो और नसीब, और ब्लॉकबस्टर एक फिल्म है क्रांति। अब अगर बात करें श्रीदेवी की कि श्रीदेवी की सुपरहिट और हिट कितनी फिल्में हैं, तो हिट फिल्मों की लिस्ट में 12 फिल्में श्रीदेवी की हिट है। हिम्मत वाला, मवाली, जस्टिस चौधरी, जानी दोस्त, तोहफा, मकसद, अकलमंद, मास्टर जी, बलिदान, आखिरी रास्ता, घर संसार और धर्माधिकारी, ये हिट फिल्में हैं। और सुपरहिट दो फिल्में हैं, नगीना और कर्मा। ब्लॉकबस्टर श्रीदेवी के नाम कोई भी फिल्म नहीं है इन सात सालों के करियर में। अब अगर बात करें Rekha जी की, तो Rekha जी ने अपने करियर में साल 1980 से लेकर साल 1986 तक लगभग 45 फिल्मों में काम किया। अब इसमें से 11 हिट फिल्में हैं। ज्योति बने ज्वाला, जुदाई, मांग भरो सजना, खूबसूरत, एक ही भूल, बसेरा, गजब, जीवनधारा, अगर तुम न होते, प्रेम तपस्या और आशा ज्योति। सुपरहिट एक फिल्म है राम बलराम, ब्लॉकबस्टर कोई भी फिल्म नहीं है। अब अगर बात करें बाजी की, तो ये जो दौर रहा साल 1980 से लेकर साल 1986 तक, इसमें तीन साल ऐसे रहे 1980, इक्यासी, बयासी, जिसमें श्रीदेवी ने कोई भी फिल्म नहीं की है। उसके अलावा उन्नीस सौ तिरासी से लेकर साल 1986 तक श्रीदेवी की जो हिट फिल्में हैं वो सबसे ज़्यादा है। यानी कि इन जो छः सात सालों का करियर था साल 1980 से लेकर साल 1986 तक, इस पूरे करियर में श्रीदेवी सबसे आगे रही। श्रीदेवी की हिट और सुपरहिट फिल्में बाकी सबसे कहीं ज्यादा है। तो अब यहां पे अगर बात करें बाजी की, तो श्रीदेवी यहां पे विनर रही। लेकिन दोस्तों आपको इन तीनों में किसकी परफॉर्मेंस सबसे ज्यादा अच्छी लगी, कमेंट में जरूर बताइएगा। THANK you.